हेलो दोस्तों, मेरा नाम Akshay Chougule. आज हम फाइनल देखने वाले हैं regenerative braking system. यानी क्या आपको पता है बस, ट्रेन, कार इसमें जो कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है वो किससे चलती है? अगर आप मोबाइल यूज़ करते हैं तो उसका भी मोबाइल को चार्जिंग करना पड़ता है, और मुझे भी पता है जो हम गाड़ी में बैटरी यूज़ करते हैं उसको भी चार्जिंग करना पड़ता है, पर उसको रिचार्जिंग कैसे किया जाता है इसका पूरा सिस्टम मैं आपको regenerative braking system से इस कंसेप्ट से आपको समझाऊंगा। चलो देखते हैं यहाँ पर पूरे गाड़ी का जो कि इंजन कैसे वर्क करता है उसका पूरा ब्लॉक डायग्राम दिया गया है। यहाँ पर इंजन, जनरेटर और इसका फोर व्हील और कनेक्टर, ये पूरा ब्लॉक डायग्राम दिया हुआ है। तो चलो हम कंसेप्ट समझ लेते हैं। यहाँ पर हमें पता है जो जब इंजन वर्क करता है उसी से हम गाड़ी के व्हील चला सकते हैं, पर इसको हम इस ब्लॉक डायग्राम से समझेंगे। हमें पता है जब इंजन स्टार्ट होता है यानी एक्सेलरेट होता है उसी से हम व्हील चला सकते हैं, यानी व्हील जब स्टार्ट होते हैं जब गाड़ी चलती है तो व्हील को हम यहाँ पर कभी कई कई बार गाड़ी को कंट्रोल करने के लिए हम ब्रेकिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, यानी जब स्पीड कंट्रोल करना पड़ता है तो हम ब्रेकिंग सिस्टम का यूज़ करते हैं। जब ब्रेकिंग सिस्टम यूज़ करते हैं उसी टाइम यहाँ पर इम्पोर्टेंट कनेक्शन दिया गया है, यानी व्हील को हम जनरेटर को कनेक्शन देते हैं, यानी व्हील को हम जनरेटर को यहाँ पर कनेक्शन देते हैं। कनेक्शन जनरेटर डायरेक्ट बैटरी को सप्लाई देता है, यानी स्टार्ट कहाँ पर है braking system, braking system to connect generator, generator to connect battery, ये सिस्टम ऐसे वर्क करता है। जब हम एक्सेलरेशन देते हैं गाड़ी को तब यहाँ पर इंजन से व्हील को पावर मिलता है, पर जब हम गाड़ी इंक्लाइंड सरफेस पर जाती है यानी उतार पर से जाती है तब व्हील रोटेट होते हैं। वो व्हील रोटेट होते समय यहाँ पर जो मैकेनिकल एनर्जी होती है उसी को हम जनरेटर से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करती है जनरेटर, तभी जनरेटर को हम कनेक्शन दिया गया है बैटरी से, बैटरी को सप्लाई दिया है, यानी यहाँ पर बैटरी इस्तेमाल होती है। यहाँ पर सिंपल कंसेप्ट है, जब गाड़ी ड्राइविंग करती है यानी चलती है तभी हम बैटरीज का एनर्जी का सप्लाई मोटर को देते हैं और मोटर इंजन को देता है, और अब यहाँ पर बैटरीज यूज़ कर की जाती है। पर जब हम इंक्लाइंड सरफेस पर से गाड़ी चलती है यहाँ पर व्हील दौड़ना रोटेट होता है, उसी से हम जो मैकेनिकल एनर्जी होती है उसी को हम कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में और उसी से हम बैटरी को रिचार्ज करते हैं। पर जब हम इस बैटरी को रिचार्ज करते हैं उसी से हम गाड़ी में लाइट, रेडियो, ऑडियो और गाना सुनते हैं, जो कि रेडियो चलता है वो इसी के बैटरी के रिचार्जिंग के ऊपर चलता है। ये पूरा हम कंसेप्ट समझ लेते हैं। ओके, इसी तरह इसी तरह लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इसी तरह वीडियो देखते रहिए।